प्रणाम सभी लोगों को, मैं वैद्य अरविंद पाठक पुणे महाराष्ट्र से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ, सभी लोगों को कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ। आइए आज अब आज से हम लोग 20 दिन तक आरोग्यवर्धिनी वटी ये एक नया श्रृंखला का शुरुआत करते हैं। 20 दिन तक हम लोग कुछ अलग ही पढ़ेंगे और अलग अलग दृष्टिकोण से एक औषधि के बारे में जानेंगे और जो सभी के प्रैक्टिस में बहुत ज्यादा काम आने वाला है। और आप सबके सब भारत के सर्वश्रेष्ठ चिकित्सक हैं, तो इसीलिए हम लोग जो चर्चा करेंगे उसका फायदा जो है यह सभी वैद्य लोगों को जरूर होने वाला है। और यह जो मैंने संकलन शुरू किया है, श्रृंखला शुरू की है, यह बहुत संकलित किया गया है, बहुत अभ्यास करके ये मैंने लाया है, आप लोगों के लिए लाया है। अगर हम लोग चरक सूत्र स्थान देखते हैं तो चरक सूत्र स्थान में पहला जो अध्याय है आयुष्य का दीर्घ जीवती अध्याय, उसमें 135 नंबर का श्लोक है। उसमें क्या बताया चरकाचार्य जी ने सूत्र स्थान दीर्घ जीवती अध्याय में कि तदेव युक्तम भैषज्यम यथा आरोग्यम कल्पते सचैष भिषजाम श्रेष्ठो रोगेभ्यो यह प्रमोचयेत। मतलब चरकाचार्य जी कहते हैं कि जो वैद्य रुग्णों को व्याधि मुक्त करता है वही श्रेष्ठ वैद्य है और आरोग्य प्राप्ति के लिए प्रयुक्त की गई औषधि ही श्रेष्ठ औषधि है। अनेक वैद्य और हम भी जिस औषधि का व्यवहार भारी मात्रा में उपयोग में करते हैं वह आरोग्यवर्धिनी वटी श्रेष्ठ औषधियों की कसौटी पे खरी उतरती है और इसका नाम है आरोग्यवर्धिनी। क्यों नाम है? क्योंकि ये आरोग्य बढ़ाती है। और यह अभी हम आगे के सत्रों में देखेंगे कि किस तरह से इसका प्रयोग अलग अलग अनुपानों से, अलग अलग मेथड से इसका प्रयोग किया जाता है और इतना बढ़िया रिजल्ट आता है आरोग्यवर्धिनी वटी का बहुत सारी व्याधियों में। तो इसी पे हम लोग चर्चा करेंगे। एक ही औषधि विविध प्रकार विकारों में भिन्न भिन्न मात्रा में तथा अनुपान भेद से प्रयोग में लाया जा सके, यह वैद्य की कुशलता का प्रमाण है। मतलब वैद्य का स्किल है कि वो एक मेडिसिन को, क्योंकि आयुर्वेद की जो दवाइयां हैं वो होलिस्टिक रहती हैं, तो आयुर्वेद की जो चिकित्सा है ना, अनुपान बदल बदल के एक ही मेडिसिन को हम लोग बहुत सारी व्याधियों में प्रयोग कर सकते हैं। बेसिक एक मेडिसिन होना चाहिए। और ऐसे मैंने देखा है महाराष्ट्र की परंपरा में बहुत सारे वैद्य लोग हैं, एक मेडिसिन से बहुत सारी व्याधियां ठीक करते हैं। तो आयुर्वेदिक ग्रंथों में अलग अलग विकारों के लिए बहुविध कल्पों का वर्णन मिलता है। इन सब कल्पों को एक साथ चिकित्सा में रख पाना व्यवहार में असंभव है। अभी देखें जाए तो आयुर्वेद की डेढ़ लाख से ज्यादा दवाइयां हैं, तो सब हम डेढ़ लाख दवाइयां तो रख नहीं सकते हैं। और जैसे जैसे बदलता दौर है तो कुछ कुछ स्पेशल दवाइयां हमें चिकित्सालय में रखते हैं और उसका ही चिकित्सा में हम लोग प्रयोग करते हैं, ज्यादा मात्रा में बनवाते हैं या हम लोग लेते हैं और उसका प्रयोग करते हैं। तो अगर हम लोग देखें कि बहुगुणी कल्प का संकलन वैद्य को अगर मिल जाए, मतलब एक मेडिसिन में बहुत सारे गुण हैं, वैसा अगर मिल जाए तो हमारा चिकित्सा है वो बहुत अच्छा हो जाता है। लिमिटेड दवाइयों से बहुत सारे व्याधियों को हम लोग ठीक कर सकते हैं। इसी के चलते हम सब व्यवहार में भारी मात्रा में इस्तेमाल होने वाली औषधि जो है, जो आरोग्यवर्धिनी वटी है, इसका विचार है कि क्यों ना आरोग्यवर्धिनी पे और ज़्यादा संशोधन किया जाए। तो और मैंने भी ऐसे डिसाइड किया कि क्यों ना हम यहाँ पे डिस्कस किया जाए कि आरोग्यवर्धिनी वटी कौन कौन से व्याधियों में किस तरह से प्रयोग किया जा सकता है। एक गुणे शास्त्री वैद्य जी थे पुणे के अहमदनगर में। तो वो क्या करते थे कि वो बोलते थे कि आरोग्यवर्धिनी जैसी प्रभावशाली औषधि तो है ही नहीं, इतनी बढ़िया दवाई है। और जब हम लोग भैषज्य रत्नावली नाम का ग्रंथ देखते हैं तो उसमें कुष्ठ रोगाधिकार में, कुष्ठ व्याधि जो है वो व्यापक रूप से स्किन प्रॉब्लम, ऐसा देखा जाए तो ऐसा तो बढ़िया कोई दवाई ही नहीं है। जो ये जो कुष्ठ रोगाधिकार में आरोग्यवर्धिनी बताया है, ये भिन्न भिन्न व्याधियों में भी अल अन्य कल्पों की सहायता से उत्तम प्रभाव दिखाई देता है, इतना बढ़िया बढ़िया दवाई देता है। और आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में क्या बताए, अपने ग्रंथों में क्या बताए कि बहुना किम मोक्तेन सर्वरोगेषु शस्यते, मतलब ऐसा कौन सा व्याधि है जो आरोग्यवर्धिनी वटी से नहीं ठीक होता है, मतलब ऐसा कोई भी व्याधि नहीं है। तो जितने भी उक्त व्याधियाँ हैं, सभी उक्त और अनुक्त व्याधियाँ, सभी में आरोग्यवर्धिनी का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फ़ायदा हो जाता है। ये एक संपन्न औषधि है और योग्य औषधि है और बहुविध दृष्टि से इसका उपयोग लाने में बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है। हंड्रेड परसेंट पेशेंट ठीक होते हैं और वैद्य को ज़रूर सफलता मिलती है। तो हम लोग जो अभी श्रृंखला शुरू कर रहे हैं आरोग्यवर्धिनी वटी के लिए, तो इसमें हम लोग आरोग्यवर्धिनी वटी को किस तरह से बनाया जाता है, किस तरह से अलग अलग व्याधियों में इसका उपयोग किया जाता है, यही सब हम लोग चर्चा करने वाले हैं। आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में बताने से पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि चिकित्सा के चतुष्पाद बताए गए हैं। पहला है वैद्य, दूसरा है औषधि, तीसरा है परिचारक और चौथा है रोगी। ये चतुष्पाद। तो जो मेडिसिन बताए, तो मेडिसिन के बारे में चरक सूत्र स्थान में क्या बताया है? बहुता तत्र योग्यत्वम अनेक विध कल्पना संपच्चेति चतुष्कोयम द्रव्याणम गुण उच्यते। मतलब हम जो भी मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं वो औषधि अधिक रूप में प्राप्त होना, तो आरोग्यवर्धिनी तो हमें प्राप्त होता ही है। औषधियों का व्याधि नाश में समर्थ होना, मतलब इतना पोटेंट होना चाहिए, इतना सामर्थ्यवान मेडिसिन होना चाहिए कि बहुत सारी व्याधियों को नष्ट कर सके। और औषधि का अपने रस वीर्य विपाक आदि गुणों से युक्त होना, उसका अच्छा रस होना चाहिए, अच्छा विपाक होना चाहिए, अच्छा वीर्य होना चाहिए।
ये सारे औषधि के उत्तम गुण बताए हैं। और वाग्भट में देखें तो वाग्भट में क्या बताए, बहुकल्पम बहुविधम संपन्नम योग्यम औषधम, ऐसा बताए। वही चीज चरकाचार्य जी से लिया गया है कि संपन्न होना चाहिए, ये मिलना चाहिए, इजीली अवेलेबिलिटी होना चाहिए और व्याधि को ठीक करने में सामर्थ्यवान होना चाहिए। तो आरोग्यवर्धिनी वटी अगर देखें हम लोग तो यह बहुत ही अच्छी दवाई है, बहुत ही बेस्ट दवाई है। अगर हम लोग देखेंगे आयुर्वेदिक ग्रंथों में अनगणित आयुर्वेदिक कल्पों की विस्तृत जानकारी दी गई है। आप लोग भारत भैषज्य रत्नाकर नाम का पुस्तक है जो 15-16 वॉल्यूम में है। अगर आप लोग देखेंगे तो अ आ ई से लेके इतनी सारी दवाइयों का संकलन भारत भैषज्य रत्नाकर में किया गया है। या फिर बहुत सारे फार्मेकोपिया ऑफ इंडिया या फिर बहुत सारे ऐसे दवाइयों का संकलन मॉडर्न जमाने में भी किया गया है। इतनी सारी दवाइयां अभी है हमारे पास तो उपलब्ध हैं। इन कल्पों के कुछ कल्प पहली बार बनाने वाले ऋषि मुनियों के नाम से जाने जाते हैं, जैसे कि कुछ वशिष्ठ रसायन, अगस्ती रसायन, है ना, ऐसे वैद्य जो ऋषि लोग बनाते थे उनके नाम पे ही वो मेडिसिन का कांकायन वटी, कांकायन वटी कांकायन ऋषि ने सबसे पहले बनाया था, इसलिए उनका फिर च्यवन प्राशावले, च्यवन ऋषि के लिए बनाया गया था, इसलिए च्यवन प्राशावले। इसी तरह से हम लोग देखेंगे कि ग्रंथों में लिखे गए कल्पों को संकलित करके आखिरी पंक्ति में हम लोग ये देखते हैं कि अपने ग्रंथ ग्रंथों में ऐसा बताया गया है कि आत्रेय पूजितम या फिर कांकायन नाम से ये रखा जा रहा है। मतलब ऐसा रखा जाता है कि जिस वैद्य ऋषि ने बनाया है उसका ही नाम रख दिया जाए, तो हमें पता चल जाता है कि ये कल्प किस समय में कौन से आचार्य के कौन से टाइम पे ये बनाया गया होगा। एक अंदाजा हमें मिल जाता है कि मध्यकालीन भारत में बनाया गया था कि उसके पहले ईसा पूर्व पहले बनाया गया था, एक अंदाजा हमें मिल जाता है। आरोग्यवर्धिनी वटी जो है उसके जब हम श्लोक देखते हैं पूरा, तो उसमें रसगंध लोहाब्र शुल्ब भस्म समांशकम त्रिफला द्विगुणा प्रोक्ता त्रिगुणम च शिलाजतु चतुर्गुणम पुरम शुद्धम चित्रमूलम च तत्समम तिक्ता सर्व समागेया सर्वम संचूर्ण यत्नता निम्ब वृक्ष दलांबो भी मर्दयत विधनावधि ततश्च वटिका कार्य राजकोष फलोपमा। ये रस रत्न समुच्चय में ऐसा बताया गया है। और आगे आगे देखेंगे तो श्री नागार्जुन च उदिता ऐसा बोला गया है। मतलब ऐसा पता चलता है कि आरोग्यवर्धिनी वटी जो श्री नागार्जुन जी, जी जो नालंदा यूनिवर्सिटी के डीन थे, जो बिहार में नालंदा यूनिवर्सिटी एक जमाने में सबसे बड़ा यूनिवर्सिटी माना जाता था पूरे विश्व में, उसके जो डीन थे उन्होंने ये आरोग्यवर्धिनी वटी बनाया है। और इसका उल्लेख रस रत्न समुच्चय और रसयोग सागर ग्रंथों में हमें स्पष्ट रूप से मिलता है कि नागार्जुन जी जो थे रस शास्त्री, प्रथम रस शास्त्री, और इतना उन्होंने डेवलप किया था पूरा पूरी दुनिया में रस शास्त्र को, तो उन्होंने ही आरोग्यवर्धिनी वटी को बनाया है। नागार्जुन नाम से अगर हम लोग देखेंगे तो दो व्यक्तियों का उल्लेख मिलता है।
पहले अगर देखें तो प्रथम नागार्जुन का काल ऐसा है, ईस्वी सन एक 120 से 185 ऐसा माना जाता है। और उसी तरह से नागार्जुन द्वितीय भी आए जो 780 ईस्वी सन उसमें वो आए, मतलब ईसा आफ्टर, मतलब आफ्टर क्राइस्ट के होने के बाद। आरोग्यवर्धिनी वटी जो है यह कल्प द्वितीय नागार्जुन ने बनाया है, ऐसा अगर मान लिया जाए तो ऐसा समझा जाता है कि आरोग्यवर्धिनी वटी ईस्वी सन आठवें शतक से इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके पहले रसकल्प उतना फेमस नहीं था, उसके पहले केवल हर्बल दवाइयां यूज करते थे। जैसे चरक सुश्रुत वाग्भट में आप लोग देखेंगे कहीं पर भी रसकल्प नहीं है। लेकिन बाद में जब रस शास्त्र का, क्योंकि क्या हुआ कि व्याधियां बढ़ने लगी और कम टाइम में अवेलेबिलिटी हो और वो टिकाऊ भी रहे। अब किसी को ज्वर आ रहा है तो पहले वत्सनाभ लेके और उसका दे दें काढ़ा या किरात तिक्त दे दें और पेशेंट ठीक हो जाता था, लंघनम स्वेदनम कालो वागोस तिक्त को रसा, ये सिद्धांत से। लेकिन अभी वत्सनाभ कभी कभी नहीं मिल रहा है, दूर है और पेशेंट को ठीक करना है, तो फिर रस शास्त्र का निर्माण हुआ कि हमें हमारे पास मेडिसिन कम मात्रा में रहे और पोटेंट रहे, अल्प मात्रा अल्प मात्रा में भी वो ज्यादा काम करे। तो इसलिए रस शास्त्र पे रिसर्च हुआ और रस शास्त्र एक नया साइंस आयुर्वेद में जोड़ा गया। जैसे कि एलोपैथी साइंस अभी आया है, एलोपैथी में तो और भी रिसर्च हुए हैं, तो आयुर्वेद में उसी तरह से रस शास्त्र एक नया साइंस आया। प्रथम नागार्जुन का जो ग्रंथ है रस रत्नाकर और रसेंद्र मंगल, ये दो ग्रंथ प्रथम नागार्जुन ने लिखे थे जो ईस्वी सन 120 से 180 तक थे। तो उसमें ऐसे पता चल रहा है कि एक चीनी यात्री आया था जो चीन से आया था और उसने भारत भ्रमण नाम का पुस्तक लिखा हुआ है चाइनीज लैंग्वेज में। यह चीनी यात्री जो था वो 162 ईस्वी में वो इंडिया में आया था। तो फिर वो आया था, उसने लिखा तो है कि यहाँ पे इंडिया में नालंदा यूनिवर्सिटी था, तक्षशिला, विक्रमशिला यूनिवर्सिटीज थे, लेकिन उसने जो ग्रंथों के बारे में लिखा है तो वो जैसे कि रस रत्नाकर, रसेंद्र मंगल और और भी बहुत सारे ग्रंथों के बारे में लिखा है, लेकिन वो पूरा ग्रंथ जो है आज के जमाने में हमारे पास अवेलेबल नहीं है, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने जो नालंदा यूनिवर्सिटी को जला दिया था, आप लोग को मालूम है 27 दिन तक लाइब्रेरी जली थी। तो हम जो अभी हमारे पास जो ग्रंथ है रस रत्नाकर, रसेंद्र मंगल, उसमें आरोग्यवर्धिनी का उल्लेख जो है, लेकिन इतना ज्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। तो ये और रिसर्च का विषय है। लेकिन चाइनीज जो ये था ट्रैवलर था, वो उसने लिखा है कि हाँ यहाँ पे आरोग्यवर्धिनी वटी का बहुत ज्यादा प्रयोग होता था और प्रथम नागार्जुन जो थे 162 ईस्वी सन में वो बहुत रिसर्च करते थे नालंदा यूनिवर्सिटी में।
उसी तरह से इतिहास में जो भी कहा गया हो, लेकिन आरोग्यवर्धिनी वटी आज के जमाने में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध और प्रचलित कल्प है, यही सत्य है। इसी तरह से और भी हम लोग देखते हैं, बहुत बड़े बड़े वैद्य लोग हैं जो आरोग्यवर्धिनी वटी के मतलब वही उनका बेसिक रहता है कि हर बीमारी में आरोग्यवर्धिनी वटी का प्रयोग करते हैं। तो जब इतना आरोग्यवर्धिनी का उपयोग होता है तो चिकित्सक लोग, जो पुराने पुराने वृद्ध चिकित्सक लोग हैं, वह इसका क्यों और किस तरह से प्रयोग करते हैं, ऐसा प्रश्न नए चिकित्सकों को होता है। कितना अच्छा दवाई आरोग्यवर्धिनी वटी है, इसका किस तरह से इस्तेमाल किया जाए हम, ये हमारा भी प्रैक्टिस और अच्छा हो जाए। तो यह अगर हम लोग देखें तो सटीक काम करने वाले यशदायी कल्पों की दृष्टि से आयुर्वेद में एक अत्यंत संपन्न जो मेडिसिन है, वह है आरोग्यवर्धिनी वटी। अगर हम आयुर्वेदीय पद्धति से निदान करते हैं मतलब हम लोग देखते हैं, डायग्नोसिस करते हैं कि कौन सी व्याधि कैसे हो रही है और उसका हेतु क्या है, हेतुओं का अंशांश कल्पना से हम लोग देखते हैं, फिर संप्राप्ति देखते हैं, तो हमें पता चलता है कि ये व्याधि ऐसे हो रही है। फिर चिकित्सा सूत्र के अनुसार चिकित्सा निर्धारित करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। केवल डायग्नोसिस करना ही इंपॉर्टेंट नहीं होता, संप्राप्ति बनाना इंपॉर्टेंट नहीं होता। चिकित्सा के लिए मेडिसिन का सिलेक्शन भी बहुत ज़रूरी होता है। और जब मेडिसिन का सिलेक्शन कर रहे हैं तो वो औषधि, उसका बहुत ज़्यादा सूक्ष्म विचार करना पड़ता है। एक व्याधि के लिए बहुत सारे लक्षण समुच्चय लेके बहुत सारे मेडिसिन रहती हैं। जैसे कि आप लोग देखें ज्वर, बुखार की बीमारी, दवाई तो आरोग्यवर्धिनी वटी सॉरी त्रिभुवन कीर्ति रस है बुखार के लिए, महाज्वरांकुश रस है, जय मंगल रस है, फिर बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो ज्वर व्याधि के लिए, उदर व्याधि के लिए देखिए तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं। स्किन प्रॉब्लम के लिए देखिए गंधक रसायन है, रस माणिक्य है, महातिक्त घृत है, बहुत सारी दवाइयाँ हैं। तो लेकिन हमें मेडिसिन के बारे में बहुत ज़्यादा अभ्यास करने की ज़रूरत पड़ती है कि ये दवाई किस कंडीशन तक और कहाँ तक कितना फ़ायदा करेगी। एक औषधि और औषधि कल्प जो है अनेक व्याधियों में विविध प्रकार से उपयोग में लाया जा सकता है। चिकित्सा में उपयुक्त आयुर्वेदोक्त सभी कल्प अपने चिकित्सालय में रखना व्यवहारिक दृष्टि से असंभव है। अब चरक संहिता में देखेंगे तो उदर व्याधि के लिए इतनी सारी दवाइयाँ बताई हैं। उसी तरह से आप रस शास्त्र की भी किताब देखिए, भैषज रत्नावली भी देखिए, उसमें जैसे कि भैषज रत्नावली में मस्तिष्क रोगाधिकार में इतनी सारी दवाइयाँ बताई हैं। तो सारा दवाई हम अपने क्लिनिक में नहीं रख सकते हैं। एक तो वो कॉस्टली भी पड़ती हैं और पेशेंट हमारे कब कैसे आते हैं कैसे नहीं आते, तो वो एक्सपायरी क्यों, तो हम सब दवाइयाँ नहीं रख सकते हैं। तो कम से कम औषधि कल्पों द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा व्याधियों को चिकित्सा करने के लिए कुछ चुनिंदा औषधि कल्प अपने क्लिनिक में रखना संभव है। इन्हीं कल्पों में हम क्या क्या मेन मेन दवाइयाँ रखते हैं, तो हम लोग सुचेखर रस रखते हैं, लघु सुचेखर रस रखते हैं, आनंद भैरव रस रखते हैं, त्रिभुवन कीर्ति रस रखते हैं, गंधक रसायन, चंद्रप्रभा, गोक्षीरादि गुगुल, ऐसे बहुत सारी दवाइयाँ रखते हैं। उसके साथ में आरोग्यवर्धिनी वटी को भी रखते हैं।
कुछ चुनिंदा कल्प चिकित्सा में, चिकित्सालय में उपयोग करने का निश्चय होने से उसका निर्माण घर पे भी आराम से हो सकता है। अगर हमारे पास कुछ लिमिटेड दवाइयाँ हैं और हमारे पेशेंट ठीक हो रहे हैं ना, ठीक है, हम उसको खुद घर पे बना लेंगे। तो फिर क्या होता है कि साल भर में 25 से 30 कल्प जो है वो आराम से एक साल में बनाया जा सकता है। रस कल्प आसानी से खराब नहीं होते हैं और औषधि कल्प जो रहते हैं वो खुद के निर्माण होने से आर्थिक व्यय भी कम रहता है और ऑथेंटिसिटी भी रहती है कि हमने कुटकी डाला हुआ है, हमने हरितकी डाला हुआ है, हमने ताम्र भस्म डाला है, तो ये अच्छा क्वालिटी का होगा। और दूसरा क्या है, औषधि जो है खुद की बनाई है तो मनचाही मात्रा में उपयोग में लाई जा सकती है। स्वयं बनाने वाली औषधि जो है वो हम लोग और अधिक ध्यान देके बनाते हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा स्वर्ण प्राशन जब हो रहा था, जब आयुष दर्पण पे लाइव टेलीकास्ट हो रहा था, लोग बना रहे थे, तो वो दवाइयां कितनी अच्छी थी, पोटेंट थी। लोगों ने वंदना मैम को पूछे, श्रुति निगम मैम को पूछे, डॉक्टर पूजा रच मैम को पूछे, सब लोग, और वो एक त्रिपाठी मैम थी, इतना मन लगा के दवाइयां सब लोग बना रहे थे, तो दवाइयां और ज्यादा प्रभावशाली हुई। वंदना मैम ने कहा कि मैंने जितने लोगों को देखा कोरोना टाइम में बच्चों को दिया, वो लोग को कोरोना भी नहीं हुआ, उनके पेरेंट्स को भी नहीं हुआ। इतना वो पोटेंट पोटेंट दवाई, इतनी प्रभावशाली दवाइयां, प्रभावशाली के साथ साथ उसमें एक ममता भी रहता है कि हमने दवाई बनाया है, तो वो जो भावना रहती है वो दवाइयां और ज्यादा प्रभावशाली रहती हैं। तो इससे क्या होता है कि परिणाम स्वरूप रुग्ण संख्या बढ़ जाती है, औषधि के परिणाम तुरंत दिखाई देते हैं और बहुत ज्यादा यश की प्राप्ति होती है, प्रशंसा की प्राप्ति होती है। और हर वैद्य जो है वह क्या चाहता है कि उसका नाम हो, उसका मतलब फेमस हो कि वह बहुत बढ़िया दवाई देता है। तो वो हर वैद्य चाहता है कि हमारे पास दवाइयां सबसे बेस्ट मिले। उसी तरह से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आरोग्यवर्धिनी वटी है, यह यश और धन देने वाली मेडिसिन है और वैद्यक व्यवसाय का आत्मा है तो आरोग्यवर्धिनी वटी है, ऐसा बोला जाता है। जैसे शरीर में आत्मा होती है तो आरोग्यवर्धिनी वटी जो है यश और धन देने वाली यशोधन, ऐसे आरोग्यवर्धिनी वटी है। बहुत सारे लोग जो हैं वैद्य लोग पुणे के, वो लोगों वो लोगों ने आरोग्यवर्धिनी को आरोग्यवर्धिनी नाम ही नहीं रखा है, अपने स्टूडेंट लोग को बताते नहीं है कि हम लोग आरोग्यवर्धिनी दे रहे हैं। उन्होंने या तो नागार्जुनी वटी या यशोधन वटी ऐसे बोल दिया है, यश और धन देने वाला वटी। तो रसरत्न समुच्चय में हम लोग इसका उल्लेख देखते हैं सबसे पहले, और भी ग्रंथों में होगा लेकिन रसरत्न समुच्चय में ऑथेंटिक माना जाता है रसशास्त्र का बुक में। तो यह तेरहवें शतक में इस कुष्ठ रोगाधिकार में रसरत्न समुच्चय में इसका उल्लेख मिला है। और बाद में भैषज रत्नावली में भी है, आयुर्वेद सार संग्रह में भी है, भारत भैषज रत्नाकर में भी है, बहुत सारे ग्रंथों में, लेकिन रसरत्न समुच्चय को ऑथेंटिक माना जाता है। तो ऐसा बताया कि रसगंध लोहाभ्र शुल्ब भस्म समांशकम त्रिफला द्विगुणा प्रोक्ता त्रिगुणम च शिलाजतु चतुर्गुणम पुरम शुद्धम चित्रमूलम च तत्समम तिक्ता सर्व समागेया सर्वम संचूर्ण यत्नतः।
निम्ब वृक्ष दलाम्बो भी मर्दे द्विधनावधि ततश्च वटिका कार्य राजकोष फलोपमा। इसका मतलब ये है कि इस औषधि को देखें तो टोटल इसमें त्रिफला को मिला के बारह घटक हैं। तेरहवा द्रव्य जो है इसमें नीम का पत्र का स्वरस भावना के लिए प्रयोग किया गया है। भावना संस्कार आप लोगों को मालूम है कि हम लोग खलवी यंत्र लेते हैं और उसमें सारे द्रव्य मिला के और कोई काढ़े का हम लोग भावना देते हैं, घोटते जाते हैं, घोटते जाते हैं, तो वह उसकी गुणवत्ता बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसमें आरोग्यवर्धिनी वटी जो है इसमें क्या क्या मेन मेन घटक द्रव्य हैं, तो शुद्ध पारद एक भाग, शुद्ध गंधक एक भाग, इन दोनों को मिक्स करके पूरी अच्छी तरह से संस्कारित करके हम लोग कज्जली बनाते हैं। कज्जली जो होता है वो योगवाही रहता है, कैटलिस्ट रहता है। और फिर हम लोग कज्जली जब बन गया तो हम लोग उसमें लौह भस्म एक भाग, अभ्रक भस्म एक भाग, ताम्र भस्म एक भाग, ऐसा हम लोग डालते हैं। फिर त्रिफला दो भाग, शुद्ध शिलाजतु तीन भाग, शुद्ध गुकुल चार भाग, चित्रक चार भाग और कुटकी कुटकी जो है ये जितने भी द्रव्य हैं इन सब के बराबर अठारह भाग हम लोग डालते हैं। कुटकी बहुत ज़्यादा मात्रा में डालते हैं। तो कुटकी आप लोग को मालूम है भेदन भी है, यकृत का उत्तेजन भी करती है, पित्त का विरेचन भी करती है, पित्त को रेगुलेट भी करती है। अच्छा, तो ये टोटल अगर हम लोग देखें तो एक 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 भाग अगर हम लोग देखते हैं, जैसे शुद्ध पारद एक भाग है, शुद्ध गंधक एक भाग है, लौह भस्म एक भाग है, अभ्रक भस्म एक भाग है, ताम्र भस्म एक भाग है, त्रिफला दो भाग है, शुद्ध शिलाजतु तीन भाग है, शुद्ध गुगुल चार भाग है, चित्रक चार भाग है, कुटकी अठारह भाग है, तो ये टोटल छत्तीस भाग हो जाता है, थर्टी सिक्स भाग हो जाता है। कुछ लोग जो हैं, कुछ वैद्य लोग जो हैं त्रिफला को छह भाग डालते हैं, कुछ लोग मतलब अलग अलग ग्रंथों के हिसाब से, कुछ लोग त्रिफला को दस भाग, कुछ लोग तीस भाग डालते हैं, कुछ लोग कुटकी को नब्बे भाग डालते हैं, कुछ लोग सत्तर भाग डालते हैं। अलग अलग मत मतांतर है, जिसको जिस तरह से बनाना हो वो वैसे बना सकता है। अगर हम लोग देखें कि इसमें त्रिफला का मतलब ये होता है कि त्रिफला को संयुक्त समझा जाए कि अलग अलग, मतलब हरित की, विविध की, आम्ल की, ये अलग समझा जाए या फिर सबको मिला दिया जाए, तो फिर ऐसा हो सकता है कि हरित की दो भाग, विविध की दो भाग, आम्ल की दो भाग, ऐसा करे तो छह भाग हो जाएगा त्रिफला। तो उस पर भी मत मतांतर है, उस पर हम लोग मत मतांतर पे नहीं जाएँगे। हम लोग जो नॉर्मली हम लोग जो पढ़ते हैं कि त्रिफला जो है वो दो भाग होना चाहिए, कुछ लोग छह भाग ले सकते हैं, टू इंटू थ्री मतलब छह, ऐसा ले सकते हैं। वो अपना मत मतांतर है, आपके पेशेंट को कितना नीड है, त्रिफला ज्यादा चाहिए कि कम चाहिए, उस हिसाब से हम लोग बना सकते हैं। दूसरा क्या है कि आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में अगर हम लोग देखें तो इसमें कज्जली है।
ठीक है तो ये हर्बो मिनरल दवाई है मतलब मिनरल भी है और हर्बल भी है। इसमें आ, मतलब आ, ये अपना रसकल्प भी है और वनस्पति द्रव्यों का संयोग करके ये द्रव्य बनाना बनता है। आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में अगर हम लोग श्लोक में पढ़ें तो क्या बताया कि मल शुद्धि करी मतलब पेट को ये मल को साफ़ करती है, इसलिए कुटकी का प्रमाण जो होता है वो ज़्यादा होना चाहिए। अठारह भाग कुटकी डाला हुआ है। आरोग्यवर्धिनी गोली की मात्रा क्या बताइए कि राजकोष फलोपमा मतलब ये जो है ये थोड़ी अधिक मात्रा है राजकोष फलोपमा ये जब बोलते हैं तो मतलब कुटकी ज़्यादा होना चाहिए तब इसका अर्थ, इसका जो आरोग्यवर्धिनी वटी है उसका इफ़ेक्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अब मल शुद्धि करी जब बोलते हैं तो इसका मतलब विरेचन कर्म नहीं बोला है, मल की शुद्धि करना। अभी बहुत सारे हमारे पास पेशेंट आते हैं ना कि मल जो है वो अच्छे से नहीं निकलता, साम मल निकलता है या थोड़ा निकलता है थोड़ा नहीं निकलता है, अटका हुआ रहता है। तो ये आरोग्यवर्धिनी वटी है वो धात्वग्नि लेवल, भूताग्नि लेवल तक पाचन करती है और एक एक धातु का मल को अच्छे से निकालती है। मल शुद्धि करी, एक एक भूताग्नि लेवल पे काम करके एक एक सेल का कचरा को निकालती है। इस और वो भी अम, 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 ये विरेचन से थोड़ा डिफरेंट है। विरेचन अगर हम लोग कराते हैं तो वो क्या होता है, कोष्ठ की शुद्धि होती है, घृतपान कराते हैं, स्नेहन शोधन करते हैं और वह शोधन का प्रक्रिया रहता है। लेकिन ये शमन औषधि में होके भी इतना बढ़िया शुद्धि करती है जो हमारा विरेचन नहीं करेगा। विरेचन करेगा उसका एक अलग दायरा है, लेकिन जो ये आरोग्यवर्धिनी मल शुद्धि करता है वह एक एक लेवल, एक एक सेल तक करता है। अगर इसको 42 डेज तक हम लोग दें कंटिन्यू, क्योंकि ऐसा बोला है कि एक मंडलम सेविता हंति कुष्ठान्य शेषता, एक मंडल तक अगर मतलब 42 डेज तक अगर दिया जाए तो यह धीरे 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 मल की शुद्धि करते जाता है। इसीलिए कुटकी जो है वह क्या है, वह ज़्यादा मात्रा में डाला है। कुटकी जो है वह अगर कम डालते तो इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलता। इसी तरह से आरोग्यवर्धिनी में हम लोग देखें तो त्रिफला डाला हुआ है। त्रिफला जो है वो एक तरह से एंटीबायोटिक है और वह रसायन भी है, वो बहुत बढ़िया काम करता है। उसी तरह से और भी ग्रंथों में अगर हम लोग देखें तो कुछ लोग क्या करते हैं कि हरित की, विभित की, आमल की, चित्रक मूल का त्वक, कुटकी, यह इसका चूर्ण बना लेते हैं पीस के, कुट पीट के, और फिर हरित की, विविध की, आमलकी को मिक्स करके सुरक्षित रख लेते हैं। फिर शुद्ध पारद, शुद्ध गंधक को मर्दन करके बहुत ही श्लक्ष्ण और निश्चंद्र, मतलब उसमें चंद्रिका नहीं आना चाहिए, ऐसा कज्जली तैयार कर लेते हैं। फिर बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मतलब इसी तरह से बनाया जाता है, कहने का मतलब ये है। तो इसमें कज्जली जब बन जाता है तो लौ भस्म डाल के मर्दन प्रक्रिया करते हैं और एक कलर उसको आ जाए, एक रूप आ जाए, कज्जली और लौह भस्म। सबसे पहले लौह भस्म डाला जाता है, फिर अभ्रक भस्म और ताम्र भस्म उस सीक्वेंस से डाला जाता है, फिर उसमें थोड़ी मात्रा में त्रिफला डाला जाता है, फिर मर्दन किया जाता है। जब वो एक एक रूप हो जाता है, फिर और त्रिफला डाला जाता है। ऐसे करके फिर चित्रक मूल का त्वक चूर्ण डाला जाता है, फिर कुटकी डाला जाता है। ये पूरा खरल से निकाल कर पूरा ऐसे एक जीव करके काला काला, क्योंकि कुटकी है लौ भस्म है, ये सब है, तो एक काला काला एक हमें मिश्रण तैयार हो जाता है। फिर क्या करते हैं कि शुद्ध शिलाजतु और शुद्ध गुग्गुल को एक पात्र में लेके दोनों द्रव्य डूब जाएं इतनी मात्रा में नीम का पत्ते का स्वरस पात्र में भरकर रात भर ढककर रख देते हैं। नीम का पत्ते का रस बहुत ज्यादा लगता है और नीम जो है वह तो इतना बढ़िया स्किन के लिए है, और नीम जो है रक्त की शुद्धि भी करता है। नीम जो है वो एंटीबैक्टीरियल भी है, बैक्टीरियोस बैक्टीरियासाइडल भी है, बैक्टीरियोस्टैटिक भी है, इतना बढ़िया है। नीम तो सबसे अच्छा बना है, एंटीहिस्टामिनिक भी है, मतलब खुजली को भी दूर करता है, कंडुग्न भी है तो और कृमिघ्न भी है। तो नीम पत्र का स्वरस लेके और आगे मैं और बताऊंगा कि नीम के पत्ते का स्वरस कैसे बनाना है, वो भी डिटेल में मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है कि शुद्ध शिलाजतु शुद्ध गुगुल को हमने पूरा दोनों लेके और वो डूब जाए इतना नीम के पत्ते के स्वरस में डाल के भिगो के रख दिया। उसके बाद में क्या किया कि जो चूर्ण हमने सब मिक्स किया था वो सबको लेना है खरल में और नीम पत्र को स्वरस में डालकर खलवी यंत्र में डालकर मर्दन करना है और फिर इसको घोटते जाना है, मर्दन करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है। तो ये करते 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 वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाएगा और वो उड़ते जाएगा पानी, इतना ज्यादा बहुत दिन तक करते जाना है। तो वो बाद में वो पूरा पानी उड़ जाता है मर्दन कर करके कर करके, तो बाद में वो गोली बनाने के तक आ जाता है स्टेज तक, इतना मर्दन किया जाता है। मर्दन कुछ लोग हैं वो हाथ से करते हैं, आजकल तो मशीन से होता है। जितना हाथ से होता है उतना टाइम लगता है, उतना मेहनत से बनाया हुआ वो ज्यादा अच्छा रहता है। अगर ऐसा बोलते हैं कि श्वास कुठार रस जब बनाते हैं तो क्या बोला है, एक एक कम मरिचम दत्वा खलवे सूक्ष्म विमर्दित, एक एक काली मिर्च डालना है और सूक्ष्म रूप से मर्दित मर्दन करते जाना है, तो वह जो श्वास कुठार बनता है वह सर्वश्रेष्ठ बनता है। आजकल क्या करते हैं, मशीन में डालते हैं, एक पाव पूरा काली मिर्च डाल देते हैं, तो वह उतना गुणकारी नहीं होता। एक एक मरीच डाल के मर्दन करने वाला जो श्वास कुठार है सबसे पावरफुल रहता है, सबसे अच्छा रहता है। उसी तरह से ये सारे मेडिसिन को धीरे धीरे डाल के और मर्दन किया हाथ से तो वो ज्यादा अच्छा रहता है। जब ये बन जाता है तो 250 मिलीग्राम की गोली बना ली जाती है, मतलब दो रत्ती की गोली बना दी जाती है। खल आजकल क्या है कि मशीन से सब बनाया जाता है, पल्वलाइजर मशीन रहती है, टैबलेटिंग मशीन रहती है, ग्राइंडर रहते हैं, सारा मशीन से यूज होता है। तो ये मशीन से ज्यादा गाढ़ा होने तक खल किया जाता है और फिर उसके बाद में वो जब ट्रे में बिछा दिया जाता है, प्लास्टिक पर फैलाकर छाया से शुष्क कर लिया जाता है और जैसे शुष्क होगा मिश्रण के टुकड़े भी होते हैं और सूखने की प्रक्रिया जल्दी हो जाता है तो टुकड़ों का चूर्ण करना आसान हो जाता है।
फिर उसमें पल्वलाइजर या खलवी यंत्र में डाल के जो मशीन से चलते हैं सूक्ष्म चूर्ण बना दिया जाता है। ऐसे इस तरह से फिर बाइंडिंग एजेंट डाल के, कुछ लोग बाइंडिंग एजेंट डालते हैं या गुगुल से ही हो जाता है, तो इस तरह से आरोग्यवर्धिनी वटी तैयार हो जाती है। फिर उसके बाद में उसको बनाने के बाद निर्माण का, औषधि का नाम, निर्माण तिथि, कुल वजन कितना है, घटक द्रव्य कितना है, इस तरह से वहां लगाना जरूरी होता है। एफडीए का रूल है कि हम जो भी मेडिसिन बनाते हैं उसमें क्या क्या चीज कितना कितना डाला है वह बहुत जरूरी रहता है। दूसरा क्या है कि बाइंडिंग मटेरियल जो है इसमें शुद्ध गुगुल है, शुद्ध शिलाजतु है, वो चिपचिपे स्वभाव की वजह से कोई हमें बाइंडिंग एजेंट और डालने की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन कुछ फार्मेसीज जो है वो बाइंडिंग एजेंट डालती हैं कि वो गोली और मजबूत रहे। कुछ लोग उस पर कोटिंग भी करते हैं पूरा। कुछ लोग क्या करते हैं कि ग्रैनुल्स बना लेते हैं, बाद में वो टैबलेट बनाते हैं। अपना अपना मेथड रहता है। कुछ लोग ग्रैनुल्स तैयार करने के लिए चपटी थाली में लेते हैं और चूर्ण में थोड़ा थोड़ा डाल के गूंद गूंद के और वो मुट्ठी में दबाकर कड़क गोला बनाते हैं और गोला बनाने के बाद फिर उसको मशीन में डालते हैं और ग्रैनुल्स फॉर्म में, जैसे बॉर्नविटा वगैरह रहता है ना, उस फॉर्म में बनाते हैं और बाद में टैबलेटिंग मशीन में डालते हैं। अपना अपना मेथड रहता है कि ग्रैनुल्स बना लिया ना तो पिल्स जो है आरोग्यवर्धिनी की वो कड़क हो जाती है, लेकिन बहुत ज्यादा इतना हार्ड बना दिया तो वो हमारे पेट में आमाशय में जाके घुलेगी नहीं, शौच से वैसे के वैसे ही निकल जाएगी, तो इतना हार्ड नहीं बनाना है। आरोग्यवर्धिनी वटी रसकल्प है तो सब लिंगुअली अगर रखें तो घुल जाए ऐसा बनाना चाहिए। मतलब रसकल्प रसनाथ रस उच्चते जब बोलते हैं तो वो जीवा पे ही घुल जाए ऐसा गोली होना चाहिए, ठीक है। आरोग्यवर्धिनी वटी जो है, जब हम लोग कुछ वैद्य परंपरा में आरोग्यवर्धिनी प्रक्रिया बनाने में थोड़ा बदलाव किया जाता है। वो लोग क्या करते हैं कि 24 घंटे तक वो लोग नीम के पत्ते के स्वरस में डाल के रखते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि त्रिफला शोधित गुग्गुल का प्रयोग करते हैं। कुछ लोग त्रिफला का क्वाथ में सूर्यतापी शिलाजतु लेते हैं, त्रिफला का चूर्ण डालते हैं और त्रिफला क्वाथ में शुद्ध करके फिर उसका प्रयोग करते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि आरोग्यवर्धिनी में कुटकी 50% ज्यादा, उससे ज्यादा डालते हैं, कुछ लोग 50% डालते हैं। कुटकी जो है रुक्ष द्रव्य होने की वजह से आरोग्यवर्धिनी में घुल मिल नहीं पाती है, तो औषधि कल्प वीर्यवान नहीं होता है। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि कुटकी के चूर्ण को शक्ति बढ़ाने के लिए कुटकी के काढ़ा की सात भावना देते हैं आरोग्यवर्धिनी में कि वो अच्छे से मिक्स हो जाए, काढ़े की भावना देते हैं। और कुछ लोग सात भावना देते हैं, कुछ लोग चूर्ण मिला देते हैं, कुछ लोग मतलब अलग अलग मेथड है। तो कुटकी जो है, कुछ लोग क्या करते हैं कुटकी के काढ़े में कुटकी के चूर्ण को भावना देते हैं छह घंटा और फिर आरोग्यवर्धिनी का जो मिश्रण है उसमें डाल देते हैं। इस तरह से अगर हम लोग देखें अलग अलग मेथड रहते हैं तो आरोग्यवर्धिनी बहुत शक्तिशाली बन जाती है और मात्रा भी कम लगने लगती है।
और दूसरा क्या है कि शुद्ध शिलाजतु रहता है, शुद्ध गुगुल रहता है, उसके लिए त्रिफला का क्वाथ का प्रयोग करते हैं कुछ लोग। कुछ लोग नीम पत्र का स्वरस करते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, शुद्ध शिलाजतु और शुद्ध गुगुल को घोलने के लिए पानी का उपयोग करते हैं। कुछ लोग नीम के पत्ते का स्वरस का प्रयोग करते हैं। कुछ लोग कुटकी के जगह कुटकी क्वाथ का उपयोग करते हैं। इस तरह से ये अलग अलग मेथड से बनाया जाता है। और परंपरागत या फिर कंपनी के हिसाब से, कंपनी का प्रोटोकॉल क्या है, उस हिसाब से अलग अलग बनता है। कुछ लोग अब नीम पत्र कैसे बनाते हैं, उसकी विधि सुनिए। नीम के पत्ते में स्वरस प्राप्त करना बहुत कठिन होता है, क्योंकि इसके पत्ते बहुत ड्राई होते हैं। इस पत्तों को कूटने में, पीसने में कल्क तैयार होता है और निचोड़ने पर एक बूंद रस भी अच्छे से नहीं प्राप्त होता है। तो नीम स्वरस, नीम पत्ते का स्वरस बनाने के लिए नीम की गीली और ताजी पत्तियों को लेके आते हैं, साफ कर, कूट कर, और फिर पानी में जितना पत्ते लिए उतना ही पानी में भिगो के 24 घंटे रखते हैं। बाद में सिलबट्टे में पीस देते हैं और सफेद वस्त्र से साफ करके वस्त्र से निचोड़ कर निकाल लेते हैं। इस रस को तीन घंटे बिना हिलाए रहने देना है। ऊपर का तरल भाव भावना के लिए उपयोग कर लेते हैं और नीचे का भी जो भाग रहता है सॉलिड, वो भी हम लोग डाल देते हैं। बारिश में आरोग्यवर्धिनी को तैयार नहीं करना चाहिए, क्योंकि वर्षा ऋतु में पानी जो होता है अम्ल विपाकी होता है, पेट में जाके खट्टा हो जाता है, तो वो पानी वर्षा ऋतु वाला पानी खराब रहता है। तो इसलिए वर्षा ऋतु छोड़ के दूसरे सीजन में आरोग्यवर्धिनी वटी को बनाना बहुत जरूरी रहता है। भावना सुखाना अत्यंत कठिन हो जाता है बारिश में, हम लोग सुखाने कपड़े नहीं सूखते हैं तो वटी क्या सूखेगा, और औषधि को फंगस लगने का डर रहता है, इसलिए वर्षा ऋतु छोड़ के बाकी सीजन में हम लोग बना सकते हैं। अगर हम लोग आरोग्यवर्धिनी वटी को देखेंगे तो ये इतना व्यापक है ना, ब्रॉड स्पेक्ट्रम मेडिसिन है, मतलब बहुत जगह इसका कार्य होता है। जैसे कि हम लोग देखेंगे कि आरोग्यवर्धिनी वटी जो है यह मूत्रवह स्रोतस में भी काम करता है, और कुछ लोग इसका प्रयोग अलग अलग जगहों पे करते हैं, जैसे कि मेहम कुष्ठा अपस्मारम उन्मादम श्लीपदम गरम शोषम शोफार्शसी गुल्मम पांडु पांडुताम विषम ज्वरम अपोहत्या चिरात कालात शिलाजतु निषेवितम। मतलब इसमें ऐसा बताया गया है कि जब हम लोग आरोग्यवर्धिनी का प्रयोग करते हैं तो यह प्रमेह व्याधि में भी अच्छा काम करता है, डायबिटीज में इतना बढ़िया करता है, कुष्ठ व्याधि में काम करता है, अपस्मार में करता है, उन्माद में करता है, श्लीपद व्याधि में, गर्विष में, शोथ में, अर्श में, गुल्म में, पांडु रोग में, विषम ज्वर में भी इसका प्रयोग करते हैं। दूसरा क्या बताया गया है कि यह क्षय व्याधि में जहां राजयक्ष्मा है उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। दूसरा ऐसा बताया गया है आरोग्यवर्धिनी वटी तो हर व्याधि में प्रयोग किया जा सकता है, और ऐसा बोला है कि सप्तादश कुष्ठ घाती धातुश्च मूत्रेण, मतलब ये सत्रह टाइप के जो कुष्ठ व्याधियां हैं उन सभी में, मतलब महाकुष्ठ, क्षुद्र कुष्ठ, सभी कुष्ठों में इसका प्रयोग किया जाता है। और इसका अनुपान गोमूत्र के साथ और माक्षिक भस्म के साथ जब किया जाता है, स्वर्ण माक्षिक भस्म, तो बहुत ज्यादा इफेक्टिव हो जाता है।
आरोग्यवर्धिनी वटी जो है ये कुष्ठ विकार की प्रधान कल्प है और शिलाजतु की जगह कुछ लोग माक्षी का प्रयोग करते हैं और शिलाजतु नहीं डाल के स्वर्ण माक्षिक डालते हैं, वह भी अपना अपना मत मतांतर है। दूसरा क्या है कि अगर हम लोग देखें तो कुछ लोग और अलग तरह से बनाते हैं, जैसे कि पारा गंधक ले लिया, कज्जली ले लिया, लौ भस्म, अभ्रक भस्म, ताम्र भस्म, त्रिफला ले लिया। कोई लोग श्वेत शिलाजतु डालते हैं, कोई लोग नहीं डालते हैं। कुछ लोग फिर शुद्ध गुगुल डालते हैं, चित्रक डालते हैं, कुटकी डालते हैं। फिर तीन चीजें और डालते हैं, एक नवसागर डालते हैं, स्वर्ण माक्षिक और गजवेल, ऐसा लोग। और ज्यादातर गुजरात के काठियावाड़ी वैद्य जो हैं उन लोगों ने क्या किया है कि इस पे और रिसर्च किया है, उन्होंने ताम्र भस्म हटा दिया और गुड़ुची ये डाल दिया है, ताम्र भस्म हटा के। अपना अपना मत मतांतर है। कुछ लोग क्या करते हैं कि गुड़ुची भी डालते हैं, ताम्र भस्म भी डालते हैं, लेकिन नॉर्मल जो हमारा आरोग्यवर्धिनी का पार्ट है उसमें गुड़ुची नहीं डाला हुआ है, लेकिन कुछ लोग ऐड करके इसको और पोटेंट बढ़ा देते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, शिलाजतु को हटाकर पंद्रह भाग नवसागर डाल देते हैं, तो और यह यकृत पे बहुत अच्छा इफेक्टिव हो जाता है जब नवसागर डालते हैं तो। कुछ लोग शिलाजतु को हटा के माक्षिक भस्म डालते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं कि और भी धातु रसायन डाल देते हैं, तो उससे और ज्यादा इफेक्टिव हो जाता है। कुछ लोग क्या करते हैं, चित्रक मूल जो है वो कम डाल देते हैं कि वो उससे हीट बढ़ेगा, क्षार धर्मिता बढ़ जाएगा। मूल पाठ बदलना जो है वो सही नहीं होता है। जो मूल ग्रंथों में हमारे आचार्य लोगों ने कहा है वह तो सबसे श्रेष्ठ रहता है। कुछ लोग को रहता है कि हम लोग बदल दें, तो वो अपना अपना मत मतांतर है। एक मुंबई के बहुत बड़े वैद्य हैं, वैद्य विनय विलणकर सर, उन्होंने एक अनुभव जो है वह बताया है कि एक रुग्णा थी जिसको जिसको इसोफेजस में अन्न नलिका में कैंसर हुआ गया था, तो टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में भर्ती हुई। सब परीक्षण करने के बाद सर्जरी हुआ और सर्जरी के बाद में वो उनके क्लिनिक डोंबिवली में आई। तो आठ दस दिन के बाद रुग्णा को फिर से निगलने में तकलीफ होने लगी क्योंकि ग्रंथि की वृद्धि फिर से हो रही थी। तो स्थानिक जो डॉक्टर्स थे उन्होंने सलाइन देकर चार पांच दिनों का एंटीबायोटिक देके कोशिश किया कि वो कुछ खाए, या डोमपेन या डोमपेरिडॉन या पेंटाप्रेजोल, प्रोटोन पंप इनहिबिटर वगैरह दिया कि वो खा पाए, लेकिन कुछ फायदा नहीं हुआ। फिर वो हमारे वैद्य जी जो हैं, वैद्य विलनकर सर, उनके पास वो गई तो उन्होंने कहा कि मैं एक दवाई दूंगा, इसको आप शुरू करिए। उन्होंने आरोग्यवर्धिनी वटी और पथ्यादि क्वाथ से औषधियां शुरू कर दी। दोपहर चार बजे नेक्स्ट डे, दोपहर चार बजे पहला खुराक गया, रात को आठ बजे दूसरा खुराक गया।
रात को फिर मतलब चार बजे और आठ बजे के बाद नौ बजे रुग्णा ने खुद मांगकर आधा कप दूध लिया। सोचिए उसको खुद इतना बढ़िया फ़ायदा हो गया कि उसको वो जाने लगा, अग्नि दीपन हो गया, पाचन हो गया आम का। और रोगी ने, रुग्णा ने खुद आधा कप दूध लिया। फिर चार दिन तक रुग्णा लेती रही, दूध भी लेती रही, लेकिन खाना नहीं खा पा रही थी। फिर उसके बाद में और चार पाँच दिन गए मतलब आठ दिन के बाद रोगी खाना खाने लगी। तो ये फिर सर ने क्या किया कि साल भर दवाइयाँ शुरू रखी। आरोग्यवर्धिनी वटी, वो भी 42 डेज़ देके सात दिन ब्रेक, फिर 42 डेज़ फिर दिया। ऐसे करते करते गया, गए तो साल भर दिया पथ्याधिक्वाथ और आरोग्यवर्धिनी वटी। तो वह पेशेंट सवा साल तक ठीक थी और वो आयु को बढ़ाना वो बाद में वो पॉसिबल नहीं हुआ क्योंकि वो कैंसर तो बहुत ज़्यादा फैल गया था। लेकिन इतना तो हुआ कि सवा साल की ज़िंदगी और मिल गई। तो इसी तरह से उन्होंने अपना जो अनुभव है वह अपना बताया है। आरोग्यवर्धिनी वटी जिसको भी खाना नहीं खाया जा रहा है उसको अगर दे दिया जाए तो भूख लगने लगती है और बहुत अच्छा फ़ायदा हो जाता है। ठीक है, मैंने अपनी तरफ़ से आज का जो पहला जो है सीरीज़ का पहला सत्र वो मैंने कंप्लीट कर दिया है। आप लोगों में से किसी को कुछ अनुभव आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में बताना है तो कृपया यहाँ पर अनम्यूट करके बताइए। जो भी वैद्य बताना चाहें वो खुद बता सकते हैं। कौन बताना चाहते हैं? अभी और 19 डेज़ और चलेगा आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में। कुछ बताना चाहते हैं कंचन मैम या कोई बताना चाहते हैं?
प्रणाम।
जी मैम बताइए।
बहुत आ, मैंने मैं सुन नहीं पाई सर पूरा लेक्चर क्योंकि मुझे लगा कि आप साढ़े सवा आठ बजे मिलोगे। मैंने जस्ट ओपन किया था पर बहुत अच्छा कल्प है सर ये मतलब आरोग्यवर्धिनी मेरा सबसे फेवरेट रहा है और मैं इसे बहुत दिनों से और बहुत सालों से बोलूँगी मैं। और रेगुलर मेरा मतलब रोज के प्रिस्क्रिप्शन अगर मैं दस लिखती हूँ तो उसमें पाँच प्रिस्क्रिप्शन में मेरा आरोग्यवर्धिनी रहता ही है। बहुत ही अच्छा है सर ये। जैसे कि हम इसे सब बीमारियों में चला सकते हैं जैसे ज्वर ज्वर में मैं इसे चलाती हूँ मैं जो विबंध के पेशेंट है उसमें चलाती हूँ। और आपने उसका अनुपान अभी दूध बताया है तो मैं इसे हर पेशेंट में इसको चलाती हूँ। पहले मुझे लगता था थोड़ा सा डर लगता था कि नहीं ये मैं कुछ क्रुश पेशेंट है तो इसमें दूँ या नहीं दूँ। पर आपने जब से दूध का अनुपान बताया है तो मैं इसे दूध के साथ दे रही हूँ तो उसके रिज़ल्ट भी बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो ये लेखन काम भी का बहुत अच्छे से करता है तो यहाँ पे मेदो वृद्धि जहाँ पे है वहाँ पे भी मैं इसे यूज़ करती हूँ। कैंसर पेशेंट में तो मैं करती ही हूँ और जैसे जो ज्वर की जो भी संप्राप्ति है आ, मतलब कोई भी टाइप का ज्वर बहुत बार हमें डायग्नोस नहीं कर पाते शुरू शुरू केस में फिर भी मैं इसे दे देती हूँ कि चलो ये लेते रहेगा एटलीस्ट दस दिन पंद्रह दिन फिर बाद में जैसे हमें समझने लगता है तो हम उसी टाइप से उसमें कुछ मेडिसिन और ऐड कर देते हैं। तो इसमें मैं शुरू के जैसे दीपन पाचन के हिसाब से मैं इसे चलाती ही हूँ। यकृत पे बहुत ही अच्छा काम करता है। तो ये मैं बहुत सारे हेपेटाइटिस बी के पेशेंट में दे चुकी हूँ। जॉन्डिस में ये जैसे नॉर्मल कामला जो ये हो के आता है पेशेंट बिलीरुबिन बढ़ा हुआ है तो उसमें भी बहुत अच्छे से काम करता है। मतलब हर व्याधि में बोलूँगी मैं इसे बहुत अच्छे से काम करता है। वेरिकोज वेन्स के पेशेंट में मैंने दिया है ये बहुत। आ, आ, और आ, जैसे कि कोई आ, विसर्प वगैरह का भी पेशेंट है तो मैंने ये दिया है। बहुत बार मैंने मतलब जैसे कफ और पित्त की संप्राप्ति मोस्टली जिस पेशेंट में हो तो और जिस व्याधि में हो तो वो उन सभी बीमारियों में मैंने इसको चलाया है सर। और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं और डेफिनेटली स्किन प्रॉब्लम में तो बहुत ही अच्छा काम करता है स्किन की सभी बीमारियों में अच्छा काम करता है। आ, कोई भी टाइप का कुष्ठ हो तो ये फ़र्स्ट लाइन ऑफ़ ट्रीटमेंट में ये मेरा रहता ही है आरोग्यवर्धिनी। ये बहुत मतलब कि पेशेंट का जो इवन मतलब जो पैचेस हुए हैं सोरासिस के या फिर बहुत ज़्यादा ईचिंग हो रहा है तो उसमें भी ये बहुत अच्छे से काम करता है। जी सर डैंड्रफ में भी बहुत अच्छा काम करता है। जी sir.
Ji thank you ma'am thank you किसी को और अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कोई करना चाहते हैं आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में कुछ किसी को कुछ बताना है? नहीं बताना है तो कोई बात हाँ बताइए मैम बताइए।
जी। प्रणाम सर प्रणाम सर।
जी मैम बताइए।
जी बहुत अच्छे से आपने इसको बताया सर। और कंचन मैम ने तो पूरा डिफाइन कर दिया इसको। सर इसमें जैसे कल हमारा चल रहा था विडंगवादी पे चल रहा था तो उसके साथ में इसको रेगुलर देती हूँ पेशेंट को त्रिफलादि काढ़ा के साथ में तो उसमें बहुत फ़ायदा मिलता है। बेसिकली आरोग्यवर्धिनी को थोड़ा सा पहले ऐसा बताते थे कि तीक्ष्णता रहती है इसमें तो जब से आप बताएँ सर दुग्ध से सेवन करने को तो इसमें पेशेंट का शिकायत बंद हो गया है। तो स्किन डिज़ीज़ में तो प्राय इसको चलाते ही हैं, लिवर में भी चलाते हैं, हृदय की भी दुर्बलता में, कफज में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। आरोग्यवर्धनी पुनर्नवा काढ़ा के साथ यदि देते हैं तो कफज व्याधि में भी ये अच्छा कारगर है। और सभी प्रकार के जो त्रिदोषज हैं, ज्वरज हैं, ज्वर है, उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। स्किन के लिए तो महाऔषधि है ये सर।
जैसे महामंजिष्ठादि काढ़ा और सारिवाद्यासव के साथ में भी मिला करके देते हैं। तो बे, बेस कार्य इसका जो है वो जो कार्य है कि कोष्ठ का शोधन कर देता है। कोष्ठ का शोधन करने के साथ यकृत को बल देना और अग्नि को प्रदीप्त करना, इसके वजह से ये सारी चीजों में सभी के साथ इसको जैसे कॉम्प्लीमेंट्री में हम देते हैं कोई चीज, वैसे इसको चला देते हैं आरोग्यवर्धिनी को। तो आयुर्वेद की महा औषधि है सर, और बहुत अच्छे से आप इसको आज डिफाइन किए सर। Thank you.
Thank you ma'am, thank you. और कोई कुछ बोलना चाहते हैं? कुछ बोलना है तो बोलिए, नहीं तो हम कल बात करेंगे। अभी मैं सेशन बंद करता हूँ, फिर हम लोग अभी एट फिफ्टीन पे मिलेंगे। थैंक यू, प्रणाम सभी लोगों को।
Thank you sir.
प्रणाम
Sir, good night sir.